हेलो एवरीवन, मैं Dr. Neeru Kaushik एक बार फिर से nav bharti परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूँ। इससे पहले के मेरे वीडियो में मैंने आपको पर्यावरण, पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में बताया। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे विश्व के प्रमुख पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में। देखिए स्टूडेंट्स, हम जानते हैं कि पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत जैविक और अजैविक घटकों के बीच के संबंध को हम पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। लेकिन अगर हम बात करें एक छोटे से तालाब की, तो हम इमेजिन नहीं कर सकते कि वो तालाब भी अपने आप में एक पारिस्थितिकी तंत्र के रूप में कार्य करता है, या एक बहुत बड़ा समुंदर है वो अपने आप में एक पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करता है। तो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे विश्व के प्रमुख पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में। जैसा कि हम इनकी परिभाषाओं में पहले ही जान चुके हैं कि इस पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र अलग-अलग जगहों की विशेषताओं के आधार पर पाए जाते हैं। तो पारिस्थितिकी तंत्र की अपनी विशेषताओं के आधार पर ही हम पारिस्थितिकी तंत्र को दो प्रमुख भागों में बांटते हैं। पहला है प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र और दूसरा है कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र। इस स्लाइड में हम देखेंगे प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र, जिसे पुनः दो भागों में बांटा गया है। पहला है स्थलीय यानी टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, स्थलीय यानी जो स्थल पर पाए जाने वाले पारिस्थितिकी तंत्र की बात हो रही है, और दूसरा है एक्वेटिक या जलीय पारिस्थितिकी तंत्र जो कि जल क्षेत्र के अंदर पाया जाता है। स्थलीय को ही पुनः फिर अन्य भागों में बांटा गया है, जैसे घास के मैदान, वन, मरुस्थल, टुंड्रा प्रदेश, और फिर वन में भी उष्णकटिबंधीय है, शीतोष्ण है और शंकुधारी वन है। इसी प्रकार जलीय पारिस्थितिकी तंत्र को अलवण जल या समुद्री जल और ये जो संक्रमण कालीन परितंत्र है इसके अंतर्गत इसको विभाजित किया गया है। नेक्स्ट है कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र। कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत इसे हमने जो कृत्रिम मतलब मानव निर्मित, जिसे कि मनुष्य ने खुद ने अपना इकोसिस्टम बनाया, जैसे कि कृषि, यानी अगर हम कोई एग्रीकल्चर लैंड की बात करते हैं, कहीं पर कृषि करते हैं, तो वो जो खेत है वो पूरा खेत भी अपने आप में एक इकोसिस्टम का निर्माण करता है। इसी प्रकार कोई भी वन पारिस्थितिकी तंत्र है या कोई भी नगर या कुछ भी अपन ने एक छोटा सा अपना फिश कल्चर करके कहीं भी एक्वा कल्चर किया है, वो भी एक अपने आप में एक स्वतः ही एक पारिस्थितिकी तंत्र कहलाता है। तो इस प्रकार ये मानव निर्मित पारिस्थितिकी तंत्र होते हैं। बात करते हैं वन पारिस्थितिकी तंत्र की। इसके अंतर्गत वन से हमें पता ही है कि जो बहुत घना पेड़ पेड़ों से, वृक्ष से घिरा हुआ एरिया है वो क्या कहलाता है, वन कहलाता है। तो यहाँ पर इस क्षेत्र के अंदर पेड़ों की प्रभुता मानी जाती है, जिसमें छोटे बड़े पेड़ पौधे, झाड़ियाँ, शैवाल, जंगली जानवर, पक्षी, कीट पतंगे, विभिन्न प्रजातियाँ मिलकर इस इकोसिस्टम का निर्माण करती है। वन क्षेत्र को भी हमने तीन भागों में बांटा है, उष्णकटिबंधीय वन, शीतोष्ण कटिबंधीय वन और शंकुधारी वन। पहला आता है उष्णकटिबंधीय वन। उष्णकटिबंधीय वन को भी दो भागों में पुनः बांटा है। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन जिसमें है जो कि विषुवत रेखा के निकट का वह क्षेत्र है जहाँ पर कि पूरे वर्ष क्या रहता है, तापमान काफ़ी उच्च होता है और मॉइस्चर या नमी बनी रहती है और वहाँ पर औसत जो वार्षिक वर्षा है 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है। विषुवत रेखीय वनों में अत्यधिक वर्षा के कारण यहाँ पर क्या होता है, पोषक तत्व मृदा के निचले भागों में चले जाते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये कृषि के लिए उपजाऊ क्षेत्र नहीं है, यानी बारिश तो बहुत हो रही है लेकिन क्या है, कृषि के लिए इसका उपयोग नहीं कह किया जा सकता है और यहाँ पर एसिडिक जो है अम्लीय मृदा पाई जाती है। इस क्षेत्र में वृक्ष और झाड़ियों के भी तीन स्तर होते हैं, जैसे कि बहुत ऊंचे हैं वो बड़े वृक्ष हैं, उसके नीचे छोटी झाड़ियां पाई जाती हैं और सूर्य की रोशनी भी घने होने के कारण निचले स्तर पर नहीं पहुंच पाती है। इसमें सबसे ऊपरी स्तर पर जो रोज़वुड है, सैंडलवुड जिसे कहा जाता है, एपिफाइट्स और सबसे सबसे निचले स्तर पर बहुत सारी लताएं यानी बहुत छोटी बेलें पाई जाती हैं। इन वृक्ष जो भी ये उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन है, इसका विस्तार अमेजन बेसिन, कांगो बेसिन व अंडमान एवं निकोबार, सुमात्रा आदि क्षेत्रों में पाया जाता है। यहाँ की और बात करें उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती या मानसूनी वन, वह क्षेत्र जहाँ औसत वार्षिक वर्षा 70 से 200 सेंटीमीटर यानी 70 टू 200 सेंटीमीटर के बीच में होती है, उसे हम उस क्षेत्र के वनों को हम मानसूनी वन के अंतर्गत कह लाते हैं। इन वनों के पौधे शुष्क या ग्रीष्म ऋतु में अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं ताकि वाष्पोत्सर्जन कम हो। वाष्पोत्सर्जन मतलब इवोपरेशन कम हो, क्योंकि ऐसा होगा अगर पत्तियां लगी रहेगी पेड़ पर तो क्या होगा, जैसे ही गर्मी आएगी तो पत्तियों से वाटर लॉस होना शुरू हो जाएगा और जिसके कारण पानी की कमी आ जाएगी। तो ये अपने आप ही पेड़ों पत्तियों को गिरा देते हैं ताकि इनमें इवोपरेशन कम से कम हो। इस इन वनों के प्रमुख वृक्ष जो होते हैं वो है सागवान, शीशम, बांस आदि यहाँ पर मुख्य रूप से वृक्ष पाए जाते हैं। नेक्स्ट है मध्य अक्षांशीय या शीतोष्ण कटिबंध वन। इन वनों को भी तीन भागों में बांटा गया है। मध्य अक्षांशीय सदाबहार वन, दूसरा है मध्य अक्षांशीय पर्णपाती वन और तीसरा भूमध्य सागरीय वन। मध्य अक्षांशीय सदाबहार वन में हम बात करें तो ये उपोष्ण प्रदेशों में महाद्वीपों के पूर्वी तटीय भागों के वर्षा वनों को इसके अंतर्गत रखा गया है। इन वनों में जो वृक्ष पाए जाते हैं उनकी पत्तियां काफ़ी चौड़ी होती हैं और यूकलिप्टस इस, इसमें प्रमुख वृक्ष है। यहाँ पर मुख्य रूप से दक्षिणी जो चीन है, जापान है, दक्षिणी ब्राज़ील है, दक्षिणी एशिया है, इस क्षेत्र में इस प्रकार के सदाबहार वन पाए जाते हैं। मध्य अक्षांशीय पर्णपाती वन, यह वन उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों के विपरीत शीत ऋतु में ठंड से बचने के लिए अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। जैसे कि हमने देखा था वो क्या करते हैं, गर्मियों में अपनी पत्तियों को गिराते हैं और ये सर्दियों में अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। तथा इन वनों में जो है पोडजोल मृदा पाई जाती है। इन वनों के प्रमुख वृक्ष वॉलनट, मैपल, चेस्टनट आदि है। फिर है भूमध्य सागरीय वन, इनमें ये भी क्या है, मध्य अक्षांश में महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में ये वन पाए जाते हैं। ग्रीष्म ऋतु शुष्क व गर्म तथा शीत ऋतु आर्द्र व ठंडी होती है। यानी गर्मियों में जो है वो मौसम अधिक गर्म होता है और सर्दियों में मॉइस्चर वाला ठंडा मौसम यहाँ पर बना रहता है और वर्षा शीत ऋतु में होती है। इन वनों में प्रमुख रूप से जैतून, पाइन, नाशपाती, नारंगी, नींबू इत्यादि के वृक्ष पाए जाते हैं। तो वन क्षेत्र के अंदर विभिन्न वनस्पतियाँ और जीव विभिन्न स्तरों पर पाए जाते हैं और ये सभी मिलकर यहाँ के पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं। अगर बात करें कि पेड़ अगर वृक्ष है तो वृक्ष पर बहुत सारे अनेक प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं जो जंगली एरिया, वनों वाले एरिया में रहते हैं। विभिन्न प्रकार के कीट, पक्षी, जानवर यहाँ पर पाए जाते हैं। और अगर निचले जो पौधे हैं जो जहाँ पर कि प्रकाश कम उपलब्ध है तो वहाँ पर भी भूमि की सतह पर प्रकाश न के बराबर पहुँचने के कारण वहाँ पर जीव होते हैं, चमगादड़ होती है, विभिन्न प्रकार के कीट, पक्षी, बंदर, गिरगिट इत्यादि दीमक यहाँ पर पाए जाते हैं। और यहाँ के ये सभी जीव मिलकर और पेड़ पौधे और जलवायु मिलकर यहाँ के एक वन पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं। अगर बात करें कि विश्व का सबसे बड़ा पुष्प रेफलेशिया, जिसका कि वजन सात किलोग्राम होता है और उसकी जो गंध होती है वो एक सड़े हुए मीट के समान होती है और वो कीटों को आकर्षित करती है, वो भी इस प्रकार के वनों में ही पाया जाता है। और भारत में केरल की शांत घाटियों में जो साइलेंट वैली है, इस प्रकार का एकमात्र वन है जहाँ पर विभिन्न प्रकार की प्रजातियाँ या जैव विविधता अधिक पाई जाती है और वहाँ के इकोसिस्टम का निर्माण करती है। फिर है आपके शंकुधारी वन, टैगा वन जिसे कहते हैं। इस प्रकार के वन प्रमुखतः पर्वतीय क्षेत्रों में, आर्कटिक क्षेत्रों में पाए जाते हैं, जो कि एशिया, यूरोप, अमेरिका महाद्वीप है, जिसके अंतर्गत इस वनों में वृक्ष मुख्य से कोणधारी होते हैं। अर्थात वनों के जो वृक्ष हैं इनकी पत्तियाँ कैसी होती हैं, नुकीली होती हैं और जिससे कि इनका वाष्पोत्सर्जन कम से कम हो और पत्तियाँ पर बर्फ़ ना रुके, यानी बर्फ़ इस एरिया में गिरेगी तो वो पत्तियों पर टिकी नहीं रहे। और इसमें भी अम्लीय पैडजोल मृदा पाई जाती है जो कि खनिज जिसके अंदर नहीं होते हैं। प्राकृतिक इकोसिस्टम की कैटेगरी में अगला आता है मरुस्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र। यह पारिस्थितिकी तंत्र पृथ्वी के उन हिस्सों में पाए जाते हैं जहाँ पर कि वाष्पीकरण की दर वर्षा की दर से अधिक होती है, यानी यहाँ पर जो है पेड़ पौधे उनमें वाष्पीकरण ज़्यादा होता है और यहाँ पर वर्षा अत्यधिक कम पाई जाती है। लगभग अगर हम कहें तो 25 सेंटीमीटर प्रति वर्ष यहाँ पर वर्षा दर्ज की जाती है। पूरे मरुस्थल पृथ्वी का लगभग एक बटा सात भाग घेरे हुए रहते हैं। मरुस्थलीय क्षेत्र में भी बात करें तो यहाँ पर रात की को जो है वायुमंडल का तापमान गिर जाता है, यानी रातें ठंडी होती हैं। और जलवायु के आधार पर भी हम मरुस्थलों को उष्णकटिबंधीय मरुस्थल जिसके अंतर्गत आता है सहारा मरुस्थल अफ्रीका का और भारत का थार मरुस्थल, जो कि सबसे विश्व के शुष्क मरुस्थल कहलाते हैं। फिर है शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल। इन मरुस्थलों की विशेषता ये होती है कि यहाँ की गर्मियों के दिनों में ये गर्म व रातें ठंडी तथा सर्दियों में मौसम सर्द ही रहता है। तो दक्षिणी कैलिफोर्निया के जो मोजेड मरुस्थल है, मोजेव मरुस्थल, वो इस कैटेगरी का या इसका उदाहरण है। फिर आता है कोल्ड डेजर्ट, शीत मरुस्थल। इन मरुस्थलों में गर्मी में गर्म व शीत ऋतु में ठंडी होती है। जो चीन का गोबी मरुस्थल है वो शीत मरुस्थल का एक उदाहरण है। मरुस्थल में जो पेड़ पौधे हैं उनकी विशेषता ये होती है कि वहाँ पे पत्तियाँ बहुत ही छोटी और नुकीली होती है। पौधे भी अधिकतर झाड़ियों के रूप में पाए जाते हैं। पत्तियों और तने गुद्देदार होते हैं जो कि जल को अपने अंदर एब्जॉर्ब या संचित स्टोर करके रखते हैं। कुछ पौधों के तनों में तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए क्लोरोफिल भी पाया जाता है। मुख्य रूप से जो नागफनी, बबूल, कैर, ये यहाँ की प्रमुख वृक्ष की प्रजातियाँ हैं। और यहाँ के जीवों की भी विशेषताएं होती है कि वो तेज दौड़ने वाले जीव होते हैं, रात्रिचर होते हैं, यानी रात में ये अपने विभिन्न क्रियाओं के लिए भोजन इत्यादि की तलाश में रात में निकलते हैं। जंतु और पक्षी सामान्यतः लंबी टांगों वाले होते हैं जिससे कि इनका शरीर गर्म धरातल से दूर रह सके। और ये जो अपना भोजन है वो इस प्रकार से ग्रहण करते हैं कि जो भोजन के अंदर जल है वही लेकर ये अपना जो जल की कमी है उसको पूरा करते हैं। नेक्स्ट है घास के मैदान। घास के मैदान में भी क्या है, शाकीय पौधों के जैसे जो घिरा हुआ पूरा एरिया है, विस्तृत एरिया है, जहाँ पर कि विभिन्न प्रकार की घास पाई जाती है, वो घास के मैदान इकोसिस्टम में आता है। इस इकोसिस्टम में कहीं कहीं पर छोटे पेड़ और झाड़ियाँ भी उगी हुई होती है। इस क्षेत्र में औसत वर्षा होती है, यानी कहीं अधिक तथा कहीं कम वर्षा मानी जाती है, दर्ज की जाती है। इस क्षेत्र में सीमित चराई के द्वारा प्राथमिक उत्पादन बढ़ाया जा सकता है और अधिक चराई के द्वारा घास भूमि का ह्रास होने से कोई भी इसको नहीं रोक सकता। अगर हम कहें कि वहाँ पे पशुओं की अधिक चराई कराई जाए तो वो चराई करेंगे तो धीरे धीरे क्या है, घास का मैदान मरुस्थल के अंदर परिवर्तित हो जाएगा। अब घास के जो क्षेत्र है उसको भी अलग अलग भागों में बांटा गया है। ध्रुवीय घास क्षेत्र है, उष्ण कटिबंधीय घास क्षेत्र है और शीतोष्ण कटिबंधीय घास क्षेत्र है। मृदा की आंतरिक उर्वरता के कारण विश्व में ज़्यादातर प्राकृतिक घास स्थल कृषि के क्षेत्र में परिवर्तित कर दिए गए हैं। इस चार्ट में हम देखेंगे कि कौन कौन से घास के मैदान किस किस विश्व में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। जैसे उत्तरी अमेरिका में जो घास का मैदान है उन्हें प्रेरी कहते हैं, यूरेशिया में स्टेपीज, अफ्रीका में सवाना, दक्षिणी अमेरिका में पम्पास, ऑस्ट्रेलिया डाउन्स, दक्षिणी अफ्रीका वेल्ड, न्यूजीलैंड में कैंटरबरी, हंगरी में पुस्टाज और ब्राज़ील के अंदर जो है घास के मैदान उन्हें कैम्पोस कहा जाता है।
प्राकृतिक क्षेत्र में प्राकृतिक जो इकोसिस्टम है उसमें लास्ट है टुंड्रा प्रदेश। टुंड्रा का अर्थ होता है बंजर भूमि, यानी यह विश्व के उन क्षेत्र हैं जहाँ पर कि किसी भी प्रकार की कृषि या किसी भी प्रकार की कोई खेती नहीं की जा सकती है और यह अधिकतर क्या होते हैं, बर्फ़ से घिरे हुए एरिया होते हैं और इसके अंतर्गत आते हैं आर्कटिक टुंड्रा और अल्पाइन टुंड्रा। नेक्स्ट है जलीय पारिस्थितिकी तंत्र, एक्वेटिक इकोसिस्टम, जिसे तीन भागों में बांटा गया है, फ्रेश वाटर, स्वच्छ जल इकोसिस्टम और संक्रमणकालीन, और लास्ट है मरीन इकोसिस्टम, सागरीय परितंत्र। स्वच्छ जल को वापस दो भागों में बांटा गया है, है लैंटिक और लॉटिक। स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र, लैंटिक इकोसिस्टम, इस प्रकार के इकोसिस्टम में जल क्या है, स्थिर रहता है और इसमें इसे भी तालाब या पूल और जो झील है ये सब मिलकर स्थिर पारिस्थितिकी जो जल तंत्र है उसका निर्माण करती है। इसके अंदर जो झीलें हैं इन्हें भी हम अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। जैसे यूट्रॉफिक झील है, इस झील में कृषि क्षेत्र से आए जलवाह के कारण नाइट्रेट और फास्फेट की अधिकता होती है और इसका जो उदाहरण है वो श्रीनगर की डल झील है। दूसरा है आपकी डायस डायस्ट्रॉफिक लेक, जिसके अंतर्गत जल का जो रंग है वो भूरा और पीएच कम होने के कारण ये अम्लीय जल कहलाता है। फिर है एंडेमिक झील, ये झील अत्यंत ही प्राचीन और गहरी झील है जिसका एक मुख्य उदाहरण है रूस की बेकाल झील। और लास्ट है आपका मरुस्थल, मरुस्थलीय लवणीय झीलें, जिनमें मरुस्थलीय लवणीय झीलों में भी हम बात करते हैं राजस्थान की सांबर झील है वो इसका निर्माण करती है। संक्रमणकालीन जिसके अंदर एस्चुराइन है अपने, तो ये एस्चुराइन के अंतर्गत जो इकोसिस्टम का निर्माण होगा वहाँ पर वहाँ पर भी जैव विविधता दोनों तरह की पाई जाती है। संक्रमणकालीन इकोसिस्टम के अंदर मैंग्रोव, वेटलैंड और एस्चुरीज हैं। तो ये एस्चुरीज जो है इसके अंतर्गत भी जैव विविधता अधिक पाई जाती है, क्योंकि एस्चुरीज क्या होती है जहाँ पर कि समुद्र और नदियाँ आपस में मिलती हैं, वहाँ पर जिस जगह पर ये दोनों मिल रही हैं उस जगह को हम एस्चुरी कहते हैं। तो वहाँ पर क्या है कि नदी से संबंधित जो इकोसिस्टम है वो और समुद्र का जो इकोसिस्टम है, तो दोनों के तरह के जो जीव हैं उनकी जैव विविधता, पेड़ पौधे जो जलीय रहने वाले हैं वो सब इसके अंतर्गत अधिक पाई जाती है। लास्ट है आपका मैरीन इकोसिस्टम। मैरीन इकोसिस्टम की बात करें तो मैरीन इकोसिस्टम वह सिस्टम है जहाँ पर कि ये काफ़ी बड़ा है और इसका जल कठोर होता है और लवण की मात्रा इसके अंतर्गत अधिक पाई जाती है। इसके जो मुख्य रूप से यहाँ पर समुद्र में पाए जाने वाले जो इकोसिस्टम है इसके अंतर्गत समुद्र में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, जू प्लैंकटन, फाइटोप्लैंकटन्स और छोटी मछलियाँ, बड़ी मछलियाँ और गहराई में रहने वाले विभिन्न प्रकार के जलीय जीव इत्यादि मिलकर इस इकोसिस्टम का निर्माण करते हैं।
ये जलीय इकोसिस्टम की बात करें तो समुद्र की गहराई में आप देखिए विभिन्न प्रकार के जीव जंतु वनस्पति पाई जाती है जो एक जलीय इकोसिस्टम का निर्माण कर रही है। कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र, कृत्रिम नाम से समझ में आ गया कि कृत्रिम का मतलब है जो मानव निर्मित है, वह पारिस्थितिकी तंत्र जो मनुष्य द्वारा निर्मित किया जाता है वह कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र कहलाता है। इस तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह, नियोजन एवं प्राकृतिक संतुलन में क्या रहता है, हमेशा व्यवधान रहता है। क्यों? क्योंकि ये मनुष्य के द्वारा बनाया गया है तो किसी ना किसी प्रकार का इसके अंदर व्यवधान बना रहता है। इसके अंतर्गत हमने बात करी थी कृषि की या किसी भी प्रकार के एक्वाकल्चर की, तो इसके अंतर्गत जो भी मनुष्य द्वारा बनाई गई चीज़ें हैं, चाहे वो कोई अर्बन एरिया है, वो सब एक कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करता है। खेत में जो है तो खेत में जो फसल है या कोई भी हमने किसी भी वन क्षेत्र या बाग का निर्माण किया है मनुष्य के द्वारा, तो वो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत आता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ कि कृषि क्षेत्र में जो पारिस्थितिकी तंत्र है तो प्राकृतिक तंत्र के अलावा मनुष्य द्वारा निर्मित यह तंत्र, इसके अंतर्गत क्या होता है, विभिन्न प्रकार के जो हम कृषि के अंदर जो भी हमने फसलें उगाई हैं, फसल के साथ जो खरपतवार उग गई है, फसल फसल को खाने वाले कीट है, पशु पक्षी हैं, वो सब मिलकर एक कृत्रिम इकोसिस्टम का निर्माण करते हैं। इसमें मनुष्य अधिक से अधिक उत्पादन के लिए विभिन्न प्रकार के रासायनिक तत्वों का भी प्रयोग करता रहता है, जिसका कि पर्यावरण के ऊपर विपरीत प्रभाव पड़ता है। Thanks for watching, please like and subscribe.